Hello friends, welcome back my channel. I hope आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एकदम यूनिक नाश्ता फ्रेंड्स, और हम बनाएंगे Wheat Flour Wheat Flour से बनने वाला ये नाश्ता फ्रेंड्स। ये प, आप जो ये समझ रहे हैं ये वो नहीं है, यानी कि फ्रेंड्स ये पकोड़े नहीं है, ये हमने बनाया है Wheat Flour से और बहुत ही टेस्टी स्नैक्स है फ्रेंड्स। जब ये बनकर तैयार होते हैं तो सभी को बहुत पसंद आएंगे, यकीन मानिए, और बहुत ही जल्दी से बनेगी बिना किसी झंझट के फ्रेंड्स। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं हम इस गेहूं के आटे से बनने वाले यानी कि Wheat Flour recipe को, और जो कि ये स्नैक्स खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा फ्रेंड्स। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया यहाँ पे एक कढ़ाई लिया, उसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है, यानी कि आधे चम्मच के करीब मैंने ऑयल लिया है और उसको मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है। और उसमें मैंने थोड़ी सी हींग पाउडर ऐड कर दिया है और आधा चम्मच मैंने साबुत जीरा ऐड कर दिया है और आधा चम्मच ही मैंने सफ़ेद तिल ऐड कर दिए हैं, जिससे इसका टेस्ट अच्छा आएगा। और यहाँ पे मैंने कद्दूकस किए हुए आलू थे कच्चे, उसको मैंने धो के अच्छे से साफ़ करके और इसका पानी हम मैंने अच्छे से निचोड़ लिया है फ्रेंड्स, और इसके अंदर मैंने ऐड कर दिया है कढ़ाई के, यानी कि आलू के अंदर जो पानी था वो अच्छे से हमें निचोड़ देना है। और इसके बाद मैं इसको एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लूँगी। फ्रेंड्स, बहुत ही जल्दी से बनने वाला स्नैक्स है। आप पकौड़े यकीन मानिए आप पकौड़े खाने भूल जाएंगे जब आप इस वाले स्नैक्स को बनाएंगे। और यहाँ पे मैं एक कटोरी पानी इसके अंदर ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स, यानी कि सिर्फ हमें एक कटोरी पानी ऐड करना है। और यहाँ पे मैंने एक ही आलू लिया था, उसी को मैंने कद्दूकस करके इसमें ऐड किया है। तो एक कटोरी पानी मैंने ऐड कर दिया है। अब इसके बाद फ्रेंड्स मैं एक बारीक ग्रीन चिली ऐड कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स हम इसके अंदर लाल मिर्च अभी ऐड नहीं करेंगे बिल्कुल भी। ऊपर से मैंने आधा चम्मच सूखा धनिया पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार डाल दिया है और आधा चम्मच ही मैं चाट मसाला पाउडर ऐड कर रही हूँ, जिससे इसका टेस्ट जो है बहुत अच्छा आएगा निकल कर। तो इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आप चाहें तो आलू की मात्रा को ज़्यादा बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे एक ही आलू इस्तेमाल किया है। और यहाँ मैं एक कटोरी गेहूं का आटा ले रही हूँ और इसको मैं इसके अंदर ही डालती जाऊंगी और इसको हम लगातार इसी तरीके से चलाते जाएंगे अच्छे से। हमें इसका एक सॉफ्ट सा आटा बनाकर तैयार करना है, जैसे हम चपाती बनाने के लिए तैयार करते हैं फ्रेंड्स, वैसे ही हमें ऐड करना है। और फ्लेम को बिल्कुल मीडियम कर देंगे फ्रेंड्स, ताकि जो आटा है वो बिल्कुल चिपके ना इसके अंदर, इसीलिए हम इसको इसके साथ ही मिक्स करते जाएंगे अच्छे से। और ये प्योर गेहूं का आटा है फ्रेंड्स, जो हम घर में चपाती बनाने के लिए यूज़ करते हैं वो वाला। तो इसलिए अब हम इसको इसमें अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और फ्लेम को एकदम सिम कर देंगे फ्रेंड्स। और यहाँ पे देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसको हमें खूब अच्छे से ठंडा कर लेना है, यानी कि इसको खूब अच्छे से हम इसको मिक्स करके इसको ठंडा करने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको मिक्स कर लिया है फ्रेंड्स।
और यहाँ पे तैयार हो गया हमारा ये आटा। तो अब हम इसको ठंडा कर लेंगे फ्रेंड्स खूब अच्छे से। और जब ये देखिए ठंडा हो गया तो मैंने इसको एक बाउल के अंदर निकाल के रख लिया है। और तो यहाँ पे आटा तैयार हो चुका है। और यहाँ पे मैंने लिया है फ्रेंड्स एक दूसरा बाउल लिया है और उसके अंदर मैंने दो से तीन चम्मच भर कर चावल का आटा जो होता है वो मैंने लिया है। तो और उसके अंदर मैंने एक छोटा चम्मच साबुत जीरा भी ऐड किया है और अब हम फ्रेंड्स एक छोटा चम्मच भर कर लाल मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे और थोड़े से सफ़ेद तिल मैंने और ऐड कर दिए हैं और थोड़ा सा हरा धनिया भी मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है क्योंकि जो हरा धनिया का जो टेस्ट है और भी अच्छा निकल कर आएगा। और अब अब हमें इसको बिल्कुल एक पतला पतला सा लिक्विड बनाना है फ्रेंड्स, जैसे हम एक घोल सा बनाते हैं, बिल्कुल वैसा हमें बनाना है। ज़्यादा पतला भी नहीं बनाना फ्रेंड्स और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं बनाना, एक जैसा बनाना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसको एक घोल सा बना लेंगे और इसमें लम्स ना रहे बिल्कुल, इस बात का भी ध्यान रखें फ्रेंड्स। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसी तरीके से। और इसमें मैं थोड़ा सा पानी और ऐड कर दूँगी ताकि ये थोड़ा सा और पतला हो जाए, ज़्यादा गाढ़ा है ये। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बनकर तैयार हो गया हमारा ये घोल जो हम इस्तेमाल करेंगे स्नैक्स में। तो यहाँ पे इसको हम अलग रख देंगे फ्रेंड्स। तो ऊपर से अब मैं इसमें थोड़ा सा नमक और ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि जो हमने स्नैक्स में भी डाला था तो ऊपर से हम इसमें भी थोड़ा सा नमक और ऐड करेंगे, वो हम स्वाद के अनुसार डालेंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैंने ये देखिए बनाकर तैयार कर लिया है, ना ज़्यादा पतला है ना ज़्यादा गाढ़ा। तो ये घोल बनकर हमारा तैयार है। और यहाँ पे जो आटा है वो भी ठंडा हो चुका है फ्रेंड्स। इसको हम एक बड़े से बर्तन के अंदर निकाल लेंगे ताकि हमें मिक्स करने में आसानी रहे। तो इसको हम अच्छे से हाथ से और अच्छे से सॉफ्ट कर लेंगे, एकदम बिल्कुल जैसे सॉफ्ट चपाती के लिए हम बनाते हैं बिल्कुल वैसे हमें तैयार करना है फ्रेंड्स आटे को, ताकि जब हम स्नैक्स बनाएं तो अच्छे से बने। तो इसको मैं इसको अच्छे से हाथ से खूब सॉफ्ट कर लूँगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से सॉफ्ट करके रख लिया है। और फ्रेंड्स इसके अब हम बना लेंगे, पेड़े बना लेंगे फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे सॉफ्ट हो गया है, तो अब हम इसके पेड़े बनाएंगे फ्रेंड्स। तो जितनी आटे की मात्रा है, तो यहाँ पे आटा थोड़ा ज़्यादा है तो मैं इसके चार हिस्सों में बांट लूँगी, यानी कि चार या तीन ही बनेंगे फ्रेंड्स। तीन हिस्सों में मैंने इसको बांट लिया है, देखिए इस तरीके से। और यहाँ थोड़े बड़े साइज़ के हैं, अगर छोटे बनाते तो हम चार बनते, पर यहाँ पे कोई बात नहीं। तो अब यहाँ मैंने चकला लिया है और इसको अब मैं एक पेड़ा यहाँ पे रख कर इसको अच्छे से हम बेल देंगे। देखिए इस तरीके से। थोड़ा सा साइडों में ये फटेगा पर कोई बात नहीं, इसको हमें इस तरीके से बेलना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से बेल दिया है।
और इसकी हमें परत ज़्यादा पतली भी नहीं रखनी फ्रेंड्स और ज़्यादा मोटी भी नहीं रखनी, एक जैसी रखनी है। तो यहाँ पे मैंने इसको गोल चपाती की तरह बेला है। और फ्रेंड्स अब मैंने यहाँ पे एक ढक्कन लिया है। आपके पास अगर कटर है तो आप कटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने इसके इस तरीके से राउंड शेप में गोल गोल कर दिया है, यानी कि हम इसको जो स्नैक्स का हम आकार दे रहे हैं गोल शेप में दे रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको राउंड शेप में कट कर लिया है ढक्कन की सहायता से। और देखिए इस तरीके से हमें ये निकालना है। और यहाँ पे दूसरा भी निकल कर आ गया है फ्रेंड्स, देखिए। और इस तरीके से ये दो बनकर तैयार हो गए हमारे। तो यहाँ पे इस तरीके से मैं दूसरा भी, दूसरी बार भी मैंने इसी तरीके से इसको बनाकर तैयार किया है। देखिए इस तरीके से, और आसानी से निकल जाते हैं फ्रेंड्स, देखिए ढक्कन की सहायता से भी। और यहाँ पे बनाकर तैयार कर लिया मैंने ये दूसरा भी। और फ्रेंड्स, और यहाँ पे मैंने सारे आटे के बनाकर तैयार कर लिए हैं, देखिए इस तरीके से। और अब हम इसको करेंगे डीप फ्राई। तो डीप फ्राई करने के लिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे कढ़ाई को फ्लेम पे रख दिया है गर्म होने के लिए। तेल जब अच्छे से खूब गर्म हो जाएगा फ्रेंड्स, तो जो हमने घोल बनाया था वो हम एक एक करके इस तरीके से स्नैक्स को इसमें डुबोएंगे और इसकी कढ़ाई के अंदर ऐड करते जाएंगे इस तरीके से। और दूसरे भी हम इसी तरीके से डालते जाएंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैं चम्मच की सहायता से इसके अंदर डाल रही हूँ और जितने आएंगे फ्रेंड्स उतने ही डालेंगे, ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे, नहीं तो अच्छे से सीख नहीं पाएंगे। तो यहाँ पे मैं बारी बारी से सारे मैंने इसको ऐड कर दिया है। और फ्रेंड्स देखने में तो ऐसा लगता है जैसे आप पकौड़े बना रहे हैं, लेकिन ये पकौड़े नहीं है फ्रेंड्स, आप देख ही रहे हैं ये हम बना रहे हैं गेहूं के आटे से बनने वाला सुपर टेस्टी नाश्ता फ्रेंड्स, जो बच्चे हो चाहे बड़े सभी को बहुत पसंद आएगा। इस अब हम इसको मीडियम फ्लेम पे इस तरीके से सेकते जाएंगे फ्रेंड्स, और फ्लेम को मीडियम पे ही रखेंगे फ्रेंड्स, ताकि जो हमारा नाश्ता है वो अच्छे से क्रिस्पी और कुरकुरा बनकर तैयार हो और खाने में भी टेस्टी लगे। तो हम इसको थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने तक थोड़ा सेकेंगे। तो हम मीडियम फ्लेम पे इसको बारी बारी से इसी तरीके से पलटा पलटा के सेकते जाएंगे और बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स ये Wheat Flour से बनने वाला नाश्ता फ्रेंड्स, यानी कि गेहूं के आटे से बनने वाला ये नाश्ता फ्रेंड्स बहुत ही आसानी से बन जाता है। आप देख ही रहे हैं, ना ही कोई झंझट है, ना ही फालतू की मेहनत है। जब भी बच्चों का कुछ खाने का मन करे या छोटी मोटी भूख लगे तो आप तुरंत से ये वाला नाश्ता बनाकर अपने बच्चों को दे सकते हैं, चाहे इवनिंग की चाय हो फ्रेंड्स, अपने बच्चों को आप ये वाला नाश्ता बना के दे सकते हैं। तो इसी तरीके से मैंने इसको थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लिया है और देखिए यहाँ पे कलर भी अच्छे से निकल कर आ गया है। और अब हम इसको बारी-बारी से प्लेट के अंदर निकालते जाएंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैंने इसको अब मैं प्लेट के अंदर निकाल लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे आलू के हम पकौड़े बनाते हैं, बिल्कुल वैसे ही लग रहे हैं। पर आप देख ही रहे हैं ये कितने हम मैंने बिना आलू के पकौड़े के बिना या बिना बेसन के और बिना आलू को कट किए वैसे बनाए हैं गेहूँ के आटे की सहायता से। और बहुत ही टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स ये वाला स्नैक्स जब ये बनकर तैयार होता है। तो आप इसको गेहूँ के आटे के पकौड़े भी कह सकते हैं या कुछ भी कह सकते हैं फ्रेंड्स, पर ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं जब ये बनकर तैयार होते हैं हमारा ये गेहूँ के आटे से बनने वाला नाश्ता फ्रेंड्स। और बहुत ही टेस्टी स्नैक्स है फ्रेंड्स, सभी को बहुत पसंद आएगा अगर आप इस तरीके से बनाएँगे। तो मैं आपको एक दिखा देती हूँ पास से कि ये कितना क्रिस्पी है और कुरकुरा है। ऊपर से देखिए बिल्कुल भी नरम नहीं है, ऊपर से एकदम कुरकुरा है और अंदर से एकदम खस्ता। तो फ्रेंड्स बनकर तैयार हो गया ये हमारा गेहूँ के आटे से बनने वाला सुपर टेस्टी नाश्ता फ्रेंड्स। और जिसे बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, आप देख ही रहे हैं। तो देखिए कितना अच्छी से सिक कर तैयार हुआ है ये। और इसी तरीके से मैंने दूसरा भी बैच कढ़ाई में डालकर इसको सेक लिया था। और देखिए कितना क्रिस्पी लग रहा है देखने में ही। जब देखने में इतना अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स तो खाने में और भी टेस्टी लगेगा। तो आप भी एक बार ट्राई कीजिए फ्रेंड्स और बनाइए, अपने बच्चों को भी खिलाइए। अगर रेसिपी अच्छी लग रही हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए फ्रेंड्स। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि आपके सपोर्ट के बिना मेरा चैनल अधूरा है फ्रेंड्स। इसलिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो शेयर ज़रूर करें अपने फ्रेंड के साथ। और कुछ भी अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको कुकिंग के अच्छे अच्छे वीडियो देखने को मिलते रहे। तो यहाँ पे बनकर तैयार हो गया हमारा ये गेहूँ के आटे से बनने वाला सुपर टेस्टी नाश्ता फ्रेंड्स। चाहे बच्चे हो चाहे बड़े, सभी को पसंद आएगा। और यहाँ पे मैं ट्राई करने जा रही हूँ फ्रेंड्स, देखिए खाने में कितना अच्छा लग रहा है, लगेगा ये। तो आप भी आ जाइए और खाइए। और वीडियो को वॉच करने के लिए thank you very much friends. मिलती हूँ अगली वीडियो में आपके साथ।